Welcome to study help. आज हम लोग जानेंगे कि दसवीं के बाद ऐसे कौन सब्जेक्ट लें जैसे। तो दोस्तों आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं। हर कोई बोलते हैं कि आर्ट्स नहीं लेना चाहिए, तो मैं आप लोगों को दसवीं के बाद जो सब्जेक्ट चूज़ करते हैं उसमें आर्ट को पहले रखा हूँ। अब हर कोई बोलते हैं कि आर्ट एक आसान सब्जेक्ट है। जी, रहने को तो ये आसान सब्जेक्ट है, लेकिन इसके अंदर बहुत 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 बड़े बड़े विषय को पढ़ना पड़ता है। चलिए कौन कौन से इसके अंदर कौन कौन से विषय आता है उसको देखते हैं। तो आर्ट्स के विषय का जिन लोग चुनाव करते हैं उन लोगों को अर्थशास्त्र, राजनीतिक विज्ञान, समाजशास्त्र इन जैसे बड़े विषयों का बारे में अध्ययन करना पड़ता है, जो एक बहुत बड़ी चीज़ होती है। मतलब दसवीं के बाद आप लोग बायो साइंस है ना, जो भी लोग हैं तो उसमें आर्ट भी एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। तो आज मैं पहले आर्ट के बारे में आप लोग बताना बताने जा रहा हूँ कि आर्ट में क्या-क्या सब्जेक्ट पढ़ना पड़ता है और इसमें स्कोप क्या है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। तो आर्ट के विषय में जानकारी दीजिए। अधिकतर स्टूडेंट पूछते हैं कि आर्ट क्या है, उसके बारे में क्या जानकारी होती है बोल के। तो उसका आंसर अब मैं आप यहाँ पे लिखा हूँ कि आर्ट में आप लोग हम लोग अंग्रेजी, हिंदी, राजनीतिक विज्ञान, भूगोल, इतिहास, अर्थशास्त्र, इतना तो कॉमन सब्जेक्ट होता है। ठीक है, इसके साथ ही समाजशास्त्र, मनोविज्ञान, संगीत, नृत्य, ललित कला, फैशन डिजाइनिंग, दर्शन शास्त्र, शारीरिक शिक्षा, ग्रामीण विकास, सामाजिक कार्य आदि, इन सब की भी पढ़ाई होती है। लेकिन अभी तक जो इस हर एक स्कूल में केवल पांच सब्जेक्ट पर मान्यता प्राप्त है, मतलब पांच सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है और लेंगे तो एडिशनल एक ले सकते हैं। जैसे कि मान लो आप लोग आर्ट्स लिए तो उसके लिए आपको हिंदी इंग्लिश तो कॉमन रहेगा, तो उसके बजाय राजनीतिक विज्ञान, भूगोल, इतिहास, अर्थशास्त्र और एक अगर इसके साथ और एक एडिशनल सब्जेक्ट लोगे तो है समाजशास्त्र। ठीक है, समाजशास्त्र तो इतना सब्जेक्ट आर्ट में पढ़ना पड़ता है। और यहाँ पे जो मनोविज्ञान, संस्कृत, नृत्य, ललित कला, फैशन डिजाइनिंग, दर्शन शास्त्र, इसके लिए एक अलग से होता है। ठीक है, तो आगे देखते हैं। अब सेकंड क्वेश्चन अधिकतर स्टूडेंटों का रहता है कि आर्ट सब्जेक्ट क्या है। ठीक है, तो यहाँ पे अच्छे से डेफिनेशन में आंसर दिया गया है कि आर्ट में एजुकेशन एक शिक्षा के क्षेत्र में नाम कमाया जाता है। प्रशासनिक सेवाओं में सफलता प्राप्त करने के लिए भी आर्ट सब्जेक्ट लिया जाता है। बैचलर ऑफ आर्ट के बाद अंग्रेजी साहित्य, दर्शन शास्त्र, भूगोल शास्त्री, अर्थशास्त्री, राजनीतिक, मनोविज्ञान, इसी से ही बनना बनते हैं लोग। ठीक है, आगे देखते हैं, इसका और एक क्वेश्चन है यहाँ पे, आर्ट्स से क्या बन सकते हैं। तो मैं आपको बताया कि आर्ट्स से आप लोग भूगोल शास्त्री बनता बन सकते हैं, अर्थशास्त्री बन सकते हैं, अच्छे नेता बन सकते हैं, ठीक है। तो आर्ट्स भी एक बहुत अच्छा सब्जेक्ट है। तो आर्ट्स के बारे में करियर, इसके लिए अगर आप लोग दसवीं बारहवीं मतलब ग्यारहवीं बारहवीं आर्ट्स लेके पढ़ेंगे तो कॉलेज में आप इसी से लेकर पढ़ाई कर सकते हैं। अगर चाहोगे तो कॉलेज में सब्जेक्ट बदल सकते हैं, ठीक है। तो मैं बता दिया कि आर्ट्स में कौन कौन सब्जेक्ट होता है। अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला है, हाँ, आर्ट्स के सब्जेक्ट नाम लिस्ट। देखिए क्या क्या पढ़ना पड़ता है उसको देख लीजिए एक बार अच्छे से। हिस्ट्री, भूगोल, सामाजिक विज्ञान, राजनीतिक विज्ञान, अंग्रेजी, अर्थशास्त्र, साइकोलॉजी, संस्कृत, फिलोसॉफी, हिंदी, ठीक है। तो ये सब आर्ट के सब्जेक्ट में आता है, लेकिन इनमें से मान मेन पांच सब्जेक्ट होता है आपका हिस्ट्री, भूगोल, समाजशास्त्र, राजनीतिक विज्ञान और अंग्रेजी, हिंदी, ठीक है। यहाँ पर अगर राजनीतिक को छोड़ के अर्थशास्त्र भी ले सकते हो या फिर भूगोल को छोड़ के अर्थशास्त्र ले सकते हो, वो अपना अपना इच्छा रहता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ये सब आर्ट्स के सब्जेक्ट में आता है। अब आता है कॉमर्स वाले के लिए। कॉमर्स सब्जेक्ट में क्या क्या आता है, ठीक है। तो देखिए कॉमर्स सब्जेक्ट में माना कि हर कोई बोलते हैं Bainking के लाइक सही रहता है, हाँ Bainking के लिए सही रहता है और इसमें आप लोग आराम से अपना करियर को डिसाइड कर सकते हैं, इसमें आप लोग सीए बन सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं कॉमर्स सब्जेक्ट में क्या क्या पढ़ाई होता है। तो सबसे पहले अकाउंटिंग होता है, ठीक है। सेकंड में आपका बिजनेस स्टडी होता है, तीसरा में आपका अर्थशास्त्र इकोनॉमिक्स होता है, उसके बाद अंग्रेजी होता है, गणित होता है, ठीक है, इकम फार्मेसिस्ट प्रैक्टिशंस होता है, ठीक है, इंटरप्रेन्योरशिप होता है। तो यहाँ पे देखिए जो गणित है उसके लिए आपको अगर यहाँ पे जो बिजनेस स्टडी नहीं लोगे तो आपको गणित लेना पड़ेगा, अगर गणित नहीं लेगा तो बिजनेस स्टडी लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे गणित एडिशनल बन जाता है, ठीक है। इसमें भी पांच सब पांच सब्जेक्ट होता है, जैसे कि वहाँ हिंदी इंग्लिश तो कॉमन रहेगा, ठीक है, लेकिन आपका मेन सब्जेक्ट क्या रहेगा, अकाउंट, बिजनेस स्टडी या फिर अर्थशास्त्र, ठीक है। अगर अर्थशास्त्र नहीं लेना चाहोगे तो आपको गणित लेना पड़ेगा, ठीक है। अगर अकाउंट नहीं लेना पड़ेगा, नहीं लेना चाहोगे तो आपको गणित लेना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे पांच सब्जेक्ट ही मेन रहता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं इसमें क्या क्या होता है उसको देख लेते हैं। तो अगर आप लोग कॉमर्स लेके पढ़ोगे तो एक Bainking सेक्टर में जाना पड़ेगा, ठीक है। वहाँ पे आपको एक Bainking सेक्टर में जाके आपको एक कंप्यूटर का कोर्स करना पड़ता है जो कॉलेज में कराया जाता है बैंकिंग ऐसे कॉमर्स वालों को ही, ठीक है। तो कॉमर्स आप जैसे कि सीए के लिए अगर अप्लाई करोगे तो आपको आगे चल के कॉलेज में कॉमर्स ही लेके पढ़ना पड़ेगा और वहाँ पे एक कंप्यूटर कोर्स होता है इसका अकाउंटिंग का, उस वाले को करना पड़ता है, ठीक है। जैसे कि पीजीडीसीए करोगे ना कॉलेज के बाद तो वहाँ पे पीजीडीसीए दो प्रकार का होता है, कभी मैं बताऊंगा। एक नॉर्मल टाइप से होता है और एक पूरा बैंकिंग सेक्टर वाला पीजीडीसीए होता है, उसको सिर्फ जो कॉमर्स ले रहते हैं उन लोग ही करते हैं, ठीक है। आगे इसको देख लेते हैं। अब देखिए कॉमर्स में क्या क्या बन सकते हैं, ठीक है। तो आपको दिया है यहाँ में chartered account, company secretaryship, businessman, management, cost accountant आदि। मतलब इसमें भी बहुत सारा ऑप्शन रहता है करियर चॉइस करने का, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको बताया था कि बीकॉम या कंप्यूटर शिक्षा के साथ ही बीकॉम में पहला डिग्री कोर्स करने के लिए सलाह दी जाती है ताकि भविष्य के लक्ष्य प्राप्त किया जा सके और करियर को सफल बनाया जा सके, ठीक है। जिसको आप लोग अच्छे से पढ़ लेना एक बार और। चलिए अगला देखते हैं। क्या कॉमर्स एक अच्छी स्ट्रीम है? ठीक है जी, कॉमर्स एक बहुत अच्छा स्कोप है छात्रों के लिए, जिन लोग बैंकिंग सेक्टर में जाना चाहते हैं उनके लिए। मतलब ज़रूरी नहीं है कि कॉमर्स वाले केवल बैंकिंग सेक्टर में ही जाए, लोग गवर्नमेंट सर्विस भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि I S, I P S के एग्जाम एग्जाम क्लियर कर सकते हैं, C G L, C H S L, ठीक है, सी पी ओ, इन सबको भी फॉर्म अप्लाई आराम से कर सकते हैं, इसमें कोई वो वाली बात नहीं है। लेकिन जो एक हर स्टूडेंट का एक लाइन, एक लक्ष्य रहता है ना कि मतलब मैं कॉमन लिया हूँ तो मैं सीए तक सीए बनूंगा बोल के, तो उस बारे में बता रहा हूँ कि अगर कॉमर्स लोगे तो एक बैंकिंग सेक्टर ही सही रहता है। और एक जो सीए होता है उसका फुल फॉर्म होता है चार्टेड अकाउंटेंट होता है, ठीक है। जो भारत के जो वित्त राष्ट्रपति अभी इस है ना, उस पोस्ट तक जाने के लिए आपको चार्टेड अकाउंट का ही अध्ययन करना पड़ता है। चलिए आगे देखते हैं। ये देखिए यहाँ पे कॉमर्स से आप क्या क्या बन सकते हैं, ठीक है। तो अभी मैं आपको बताया कि कॉमर्स छात्रों के लिए करियर के विकल्प में लेखांकन, लेखा परीक्षा, वित्त और बैंकिंग क्षेत्र के साथ साथ सरकारी सेवाओं के अवसर जैसे I R S, I A S, I F S आदि शामिल होते हैं। समझ गए? हम्म। क्या कॉमर्स एक आसान विषय है? हर कोई स्टूडेंट पूछता है कि कॉमर्स एक आसान विषय है, लेकिन जी नहीं, कॉमर्स भी एक आसान सब्जेक्ट नहीं है, ठीक है। इसमें बहुत बड़े बड़े सब्जेक्ट को पढ़ना पड़ता है, जैसे कि वाणिज्य पढ़ना पड़ता है, अर्थशास्त्र पढ़ना पड़ता है, अकाउंटिंग पढ़ना पड़ता है, व्यवसाय पढ़ना पड़ता है, ठीक है। मतलब हर कोई अप, हर सब्जेक्ट अपने अपने जगह में बहुत बड़ा चीज़ रहता है, ठीक है। हर सब्जेक्ट में अपना अपना में अहमियत है अपने अपनी जगह में, वो सब करियर के हिसाब से ही डिसीजन डिसाइड होता है।
कि कौन सब्जेक्ट में क्या पढ़ना पड़ेगा और किस लाइन में जाना है। आगे देखते हैं, इसमें बहुत स्कोप स्कोरिंग है ये, मतलब बहुत स्कोप रहता है जॉब का भी। अब एक सबसे हर कोई बोलते हैं कि एक सस्ता सब्जेक्ट बोल के जिसको बोलते हैं कृषि संकाय, मतलब एग्रीकल्चर, ठीक है। तो इसके लिए भी कौन कौन से विषय आते हैं इसमें देख लो। कृषि गणित विज्ञान के मूल तत्व होता है, पशुपालन मुर्गी पालन पढ़ाया जाता है, फसल उत्पादन एवं उद्यान शास्त्र शास्त्र, ठीक है। तो इसमें भी तीन प्रकार की पढ़ाई किया जा कराए जाते हैं और हिंदी इंग्लिश में एडिशनल रहता है तो उसको तो पढ़ना ही है, ठीक है। अगला देख लेते हैं गृह विज्ञान। जी, इसका बता इसके बारे में कुछ बता देता हूँ मैं। कृषि संकाय मतलब इसके लिए क्या क्या होता है, जैसे कि आप तो बारहवीं कंप्लीट कर लिए है ना ये एग्रीकल्चर से, तो आपको पीपीएसटी का एक फॉर्म निकलता है, पीपीएसटी और पीएटी का फॉर्म निकलता है, उसमें आप लोग आराम से इसका अप्लाई कर सकते हैं। जिसमें आगे चल के ये चार साल का एक कोर्स होता है, अगर उस पीएटी को क्लियर करोगे तो चार साल का एक कोर्स होता है, ठीक है। फिर वहाँ से आप लोगों को आराम से जॉब मिल सकता है। इसमें भी बहुत अच्छा स्कोप रहता है। अगर अगर उसके पास जो एग्रीकल्चर की डिग्री हो जाए आपके पास, तो आप लोग अगर जॉब न लगे तो खुद का मेडिकल स्टोर स्टार्टअप कर सकते हैं। लेकिन मेडिकल स्टोर आपका खेती वाला होगा, ठीक है, मतलब जिस जहाँ पे खाद वाद दिया जाता है ना, वो वाला मेडिकल स्टोर रहेगा। क्लियर है? तो आगे बढ़ते हैं और इसमें और कुछ जानकारी अगर जानना होगा तो बताइएगा, उस बारे में और क्लियर कर दूंगा मैं। उसके बाद आता है अपना गृह विज्ञान। गृह विज्ञान ये नॉर्मल सा होता है, ठीक है, जिसमें अधिकतर तो जिन लोग केवल ऐसे ही पढ़ते हैं ना कि बारहवीं पास कर लूँ बोल के, उनके लिए सब सही रहता है। अगर इसके इसी को लेकर आगे पढ़ोगे तो पर भी स्कोप रहता है, ठीक है, लेकिन ये सरल सब्जेक्ट माना जाता है। एक एक हिसाब से इसको आईटीआई बोला जाता है, ठीक है। गृह विज्ञान को गृह प्रबंध एवं पोषक, शारीरिक क्रिया एवं स्वास्थ्य विज्ञान, मतलब एक हिसाब से आईटीआई होता है दसवीं के बाद का। और एक होता है यहाँ पे ये देखिए वह सहायक संकाय, ये भी एक आईटीआई ट्रेड होता है, ठीक है। जैसे कि रेडियो रेडियो टीवी बनाना है ना, steno typing, short hand computer, information technology, तो ये सब आईटीआई के रूप में हो, होता है। जो दसवीं के बाद जो आईटीआई आईटीआई करना चाहेंगे ना, उसके लिए मतलब अलग से आईटीआई नहीं, अलग से आईटीआई करने की ज़रूरत नहीं है। अगर दसवीं के बाद आप लोग इसको इसी को लेके पढ़ना पाओगे तो पर भी आईटीआई का ही एक रूप है, ठीक है। जैसे गृह विज्ञान संकाय और ये अपना व्यावसायिक संकाय, ठीक है।
और किसी यहाँ पे किस इतने में कहीं पे भी कुछ भी डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इसका पीडीएफ मैं नीचे डाल दूँगा, ठीक है। तो हमारे वीडियो को हमारे यूट्यूब चैनल के साथ बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वैसे तो देखते बहुत हैं लेकिन सब्सक्राइब बहुत कम करते हैं, तो आपसे यही एक आग्रह है कि सब्सक्राइब कीजिए। और अगला अगला एक विस अगला जो वीडियो आएगा वो कॉमर्स कॉमर्स तक तो हो गया, अगला जो वीडियो आएगा वो अपना मैथ और साइंस स्टूडेंट के लिए रहेगा, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। इसका पीडीएफ आप डिस्क्रिप्शन के नीचे मिल जाएगा, आप लोग वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो।